नमस्कार, जय हिंद। बन केवरा भाग 1 की इस टेस्ट सीरीज में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, मैं बन केवरा भाग 1 का टेस्ट सीरीज चला रहा हूं, तो उसमें से आज हम लोग देखेंगे बन केवरा भाग 1 से बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को शामिल किया गया है। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के बीच शेयर करना ना भूलिएगा। और अभी तक आपने हमारे पुराने वीडियो नहीं देखे हैं, चाहे वो jssc CGL का बन केवरा भाग 1 या फिर ग्रामर वाला पार्ट या लोक साहित्य में लोक कथा बुझावल, ये सभी आप नहीं देखे हैं। लोक संगीत भी मैंने पढ़ा दिया है, तो सभी को आप एक बार ज़रूर देखें। प्लेलिस्ट सभी का अलग से बना हुआ है, प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं लिंक दे रहा हूं, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर भी देख सकते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं पहला प्रश्न से। पहला प्रश्न है, बहुत ही अच्छा सवाल, देखिए इसी तरह से परीक्षा में सवाल बन सकता है। तो देखिए, नागपुरी शिष्ट साहित्य बन केवरा भाग 1 में कतना गो नाटक है? तो देखिए, नागपुरी शिष्ट साहित्य पुस्तक है बन केवरा भाग 1, उसमें कितना नाटक है उसको पूछा जा रहा है। ठीक है, चार ऑप्शन दिया गया है, देखिए 2 गो, 3 गो, 4 गो, 1 गो। तो आप लोग यदि बन केवरा भाग 1 अच्छा से देखे होंगे तो आप लोगों को पता होगा कि बन केवरा भाग 1 में 2 नाटक है, एक नाटक है इंजोत और एक है करम बिहान। इस तरह से 2 नाटक है। ठीक है, इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए 2 गो। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। आगे देखिए दूसरा नंबर, नागपुरी कहनी नीम तीता कर लेखक के हैं। तो नागपुरी कहनी नीम तीता मैंने पढ़ा दिया है, आप वीडियो जरूर देखे होंगे या नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा। देखिए इसके लेखक का नाम पूछा गया है, ऑप्शन है प्रफुल्ल कुमार राय, शकुंतला मिश्र, श्रीकांत, पंचम साहू। तो दोस्तों नीम तीता नागपुरी कहानी है, उसका लेखक है शकुंतला मिश्रा, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही उत्तर होगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। देखिए तीसरा नंबर का सवाल देखिए दोस्तों, मलय शब्द कर का अर्थ है। दोस्तों बन केवरा भाग 1 में एक कविता है पनिहारिन, ठीक है, उसी से यह प्रश्न लिया गया है। दोस्तों आपको बीच बीच से कहीं से भी प्रश्न दे सकता है, इसलिए मैं ऐसा प्रश्न को इसमें शामिल किया हूं। तो देखिए मलय शब्द का अर्थ क्या होगा, आप कविता पढ़े होंगे तो आपको याद होगा और नहीं होगा तो यहाँ पर देखिए मैं बता दे रहा हूँ मलय शब्द का क्या अर्थ है। तो ऑप्शन है पानी, माटी, हवा, लोहा। तो देखिए मलय शब्द का जो अर्थ है वो है ऑप्शन नंबर सी होगा, हवा। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा। चलिए आगे देखते हैं। 4 नंबर का सवाल देखिए, बहुत ही अच्छा सवाल है। बन केवरा भाग 1 में संकलित गीत कोयल कौन राग में लिखल है? बन केवरा भाग 1 में गीत है कोयल, बहुत ही अच्छा, उसको पढ़े होंगे आप लोग। तो देखिए इसका सही उत्तर क्या होगा, ये कौन सा राग में लिखा गया है ये पूछा जा रहा है, ठीक है। ऑप्शन है उदासी, पावस, झूमर, अंगनई। तो आपको याद होगा कि इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन number D अंगनई, यह अंगनई राग में लिखा गया है। चलिए अगला सवाल देखिए, 5 number, बिरसी कर मरद कर का नाम रहे? बिरसी का पति का क्या नाम था, ये पूछा जा रहा है, ठीक है। ऑप्शन है शुक्रा, सोमरा, मंगरा, लालू। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा, बिरसी का मर्द का नाम क्या होगा? ऑप्शन number B Somra, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, 6 number का सवाल, सिद्धिदाता की के कहल जाएला? तो दोस्तों ऑप्शन दिया गया है, देखिए 4 ऑप्शन है, शिव, विष्णु, गणेश, इंद्र। तो सिद्धिदाता गणेश को कहा जाता है, ठीक है। ऑप्शन number C इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए, श्री वृंदावन पर कविता में के जदुरैया नाच करेला, ठीक है। ये कविता है, आप लोग पढ़े होंगे श्री वृंदावन पर, उसमें साफ बताया गया है। तो देखिए इसका सही उत्तर क्या होगा, ऑप्शन दिया गया है घासीराम, किशन कन्हैया, सुदामा, नंद। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वह है ऑप्शन number B Kishan Kanhaiya, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, 8 number का सवाल देखिए, बन केवरा भाग 1 में संकलित कविता निज करम कौन राग में लिखल है? देखिए बन केवरा भाग 1 में यह कविता है निज करम, उसमें उसको कौन सा राग में लिखा गया है ये बताना है, ठीक है। ऑप्शन है उदासी, पावस, झूमर, अंगनई। तो दोस्तों ये कविता पावस राग में लिखा गया है, आप लोग पढ़े होंगे तो आपको याद होगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, 9 number का सवाल देखिए, बहुत ही अच्छा सवाल है। मदन मोहन बोड़िया मंदिर के कौन हर बनवाए रहे? 4 ऑप्शन दिया गया है, रामनाथ, लक्ष्मी नारायण, भवानी शंकर, शिव अवतार। तो मदन मोहन बोड़िया मंदिर को लक्ष्मी नारायण बनवाए थे, ऑप्शन number B इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा। चलिए आगे देखिए, 10 number का सवाल देखिए, इंजोत नाटक में कतना गो नजर है? मतलब इंजोत जो नाटक है बन केवरा भाग 1 में यह संकलित है, ठीक है। यह नाटक में कितने दृश्य हैं ये पूछा जा रहा है। नजर मतलब कि दृश्य, 2 गो, 4 गो, 5 गो, 8 गो, कितना है? तो मैं बता दूं कि इसमें ऑप्शन number B इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा 4, ठीक है। देखिए चलिए आगे देखते हैं, 11 number का सवाल, सुगो के का रोग होई रहे?
एक नाटक है करम बिहान, उसको पढ़े होंगे आप लोग, मैंने इसका वीडियो यूट्यूब पे अपलोड कर दिया है। तो देखिए इसका सही उत्तर क्या होगा। सुगो के कारक हो रहे तो क्या मलेरिया हुआ था या फिर डायरिया या हाइपरटेंशन या चेचक? तो आपको याद होगा। देखिए इसका सही उत्तर क्या होगा, हाइपरटेंशन। ठीक है, ऑप्शन number सी इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा। ठीक है, चलिए आगे देखिए बारह number का सवाल, करम बिहान नाटक में के कहेला कि जाओ नी कोनो जतन करू ई ठिना कि ठाढ़े रहले काम चली। करम बिहान नाटक है उसमें कौन कहता है कि जाइए कुछ उपाय करिए, कोनो जतन करो मतलब कुछ उपाय करिए, यहाँ पर खड़ा रहने से काम चली, मतलब कि यहाँ पर खड़ा रहने से काम चलेगा, इस तरह से कौन कहती है। उसी को नागपुरी में कहा जा रहा है कि जाओ नी कोनो जतन करू ई ठिना कि ठाढ़े रहले काम चली। ऑप्शन दिया गया है वैद्य, सुगो कर माए, सुगो, डॉक्टर, कौन कहते हैं? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन number बी, सुगो कर माए कहेला, मतलब सुगो का माँ कहती है अपना पति को, मतलब सुगो के पिताजी को कि जाओ नी कोनो जतन करो ई ठिना की ठाढ़े रहले काम चली। तो दोस्तों इसका सही उत्तर ऑप्शन number बी। चलिए आगे देखते हैं, तेरह number का सवाल देखिए, करम बिहान नाटक में कितना गो नजर है? करम बिहान नाटक है उसमें कितना दृश्य है यह पूछा जा रहा है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? चार ऑप्शन दिया गया है, देखिए तीन है, चार है, दो, पांच। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन number ए तीन। चलिए आगे देखते हैं, चौदह number का सवाल देखिए, मति करू शान कविता कर रचयिता के हैं? बन केवरा भाग 1 में संकलित कविता है मति करू शान, इस कविता के रचयिता कवि कौन है ये पूछा जा रहा है। ऑप्शन है देवेंद्र नाथ पाठक, मेघनाथ ओहदार, मधु मंसूरी हंसमुख, चंद्रदेव सिंह। तो देखिए इस चारों ऑप्शन में से इसका सही उत्तर होगा वह है ऑप्शन number A Devendranath Pathak. ठीक है, चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, इसमें जितने भी प्रश्न शामिल किए गए हैं सभी महत्वपूर्ण हैं, सभी को आप लोग को ध्यान दे के पढ़ना है और कोई भी क्वेश्चन को आप स्किप मत करिएगा, बिना स्किप किए देखिए पूरी तरह से समझ में आ जाएगा। आगे देखते हैं पंद्रह number का सवाल, धरती है रतन कविता का रचयिता के हैं? एक कविता है धरती है रतन, उसके रचयिता कौन है? ऑप्शन है देवेंद्रनाथ, रामोचित सिंह, मेघनाथ ओहदार, मधु मंसूरी हंसमुख। तो देखिए इस कविता का रचयिता है ऑप्शन number बी रामोचित सिंह। ठीक है, चलिए आगे देखिए सवाल number सोलह, अमर सेनानी शेख भिखारी कर जन्म कौन ईस्वी में होई रहे? अमर सेनानी शेख भिखारी एक लेख है बन केवरा भाग 1 में संकलित, इसमें बताया गया है कि इसका जन्म कब हुआ था। तो देखिए चार ऑप्शन दिया गया है, 1818, 1819, 1800, 1820। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी 1819 ईस्वी। ठीक है, चलिए आगे देखिए 17 नंबर का सवाल देखिए, बन केवरा भाग 1 में संकलित लेख अमर सेनानी शेख भिखारी कर लेखक के गए, ये लेख है उसको कौन लिखे हैं ये पूछा जा रहा है। ऑप्शन है डॉक्टर काली कुमार सुमन, प्रफुल्ल कुमार, शकुंतला मिश्र, पंचम साहू। तो देखिए इसका सही उत्तर होगा option number A doctor Kali Kumar Suman. चलिए आगे देखते हैं 18 नंबर का सवाल देखिए, बिरसी कर मरद सोमरा कहाँ काम करत रहे? बिरसी का पति सोमरा वो कहाँ काम करता था? ऑप्शन है चाय बागान, ईटा भाठा, लोहा फैक्ट्री, प्लास्टिक फैक्ट्री। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर होगा वो है ऑप्शन नंबर बी ईटा भाठा। चलिए आगे देखते हैं 19 नंबर का सवाल देखिए, इंजोत नाटक का रचनाकार के है कहीं? इंजोत नाटक है उसका रचनाकार कौन है? ऑप्शन है तीन कौड़ी साहू, मेघनाथ, चंद्रदेव, प्रफुल्ल कुमार राय। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए तीन कौड़ी साहू। देखिए 20 नंबर का सवाल देखिए, बिरसी कर सहिया कर का नाम रहे? ऑप्शन है सुक्री, सोमारी, एतवारी, होलिका। बिरसी का सहिया का नाम एतवारी। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा। आगे देखते हैं 21 नंबर का सवाल, नागपुरी कविता परमवीर अल्बर्ट एक्का कर कवि के है कहें? नागपुरी कविता है परमवीर अल्बर्ट एक्का, उसकी कवि कौन है? ऑप्शन है घासीराम, हनुमान सिंह, कृपाल नारायण तिवारी, शिव अवतार चौधरी। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर होगा option number D Shiv Avtar Chaudhary Shivaji. चलिए आगे देखते हैं 22 नंबर का सवाल देखिए, परमवीर अल्बर्ट एक्का कौन युद्ध में दुश्मन कर छक्का छोड़ाते शहीद हो रहे? युद्ध मतलब युद्ध। परमवीर अल्बर्ट एक्का कौन सा युद्ध में दुश्मनों का छक्का छुड़ाते हुए शहीद हुए थे, ये पूछा जा रहा है। ऑप्शन है भारत पाक, भारत चाइना, भारत नेपाल, भारत बांग्ला। तो दोस्तों आपको बता दूं इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए भारत पाक। आगे देखिए 23 नंबर का सवाल, परमवीर अल्बर्ट एक्का भारत पाक युद्ध में वीरता से लड़ते हुए कौन ईस्वी में शहीद हो रहे? ये ईस्वी बताना है कौन सा ईस्वी में ये शहीद हुए थे। 1970, 1971, 1975, 1980। तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी 1971। आगे देखिए 24 नंबर का सवाल देखिए, परमवीर अल्बर्ट एक्का कर जन्म झारखंड कर कौन जिला में हो रहे? तो दोस्तों चार ऑप्शन दिया गया है, सिमडेगा, गुमला, खूंटी, पलामू।
तो आप लोगों को पता होगा, आप पढ़े होंगे और नहीं पढ़े होंगे तो देखिए इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन number बी गुमला जिला। चलिए आगे देखिए 25 number का सवाल, परमवीर अल्बर्ट एक्का कौन युद्ध में पहिल धाव आपन अनुशासन, कर्तव्य और वीरता कर परिचय दे रहे? परमवीर अल्बर्ट एक्का कौन सा युद्ध में अपना मतलब पहली बार अपना अनुशासन और कर्तव्य के साथ वीरता का परिचय दिए थे? ऑप्शन है भारत पाक, भारत चीन, भारत नेपाल, भारत बांग्ला। तो देखिए इसका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन number बी भारत चीन। ठीक है, तो ये था बन केवरा भाग 1 पुस्तक है, उससे संबंधित प्रश्न उत्तर। दोस्तों मैं इसी तरह से आप लोगों के लिए वीडियो लाता रहूँगा। आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरा ये प्रश्न उत्तर वाला सीरीज कैसा लगा, और वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों को भी शेयर करना ना भूलिएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय झारखंड, जोहार।